हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का nice computera की स्मार्ट क्लास में। जैसा कि आज हम जानने वाले हैं Browser के बारे में, Web Browser होते क्या हैं। जैसे कि आज हम इंटरनेट को एक्सेस करते हैं, इंटरनेट को चलाने के लिए हमारे पास एक Browser होना चाहिए। किसी Browser को ओपन किए बगैर हम किसी वेबसाइट को नहीं खोल सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि बहुत सारे ब्राउजर्स हैं जो हमने ओपन करके रखे हैं। इसमें हर एक Browser का अलग-अलग यूज़ है, लेकिन आज कुछ Browser हैं जिनका प्रयोग बहुत अधिक होता है, जिनका प्रयोग हम इंडियंस अधिकतर करते हैं। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें। सबसे पहले हम देखेंगे इसमें Mozilla firefox दिया हुआ है, फिर उसके बाद में यूसी Browser है, तमाम सारे ब्राउजर्स के नाम दिए गए हैं। आज कुछ ब्राउजर्स ऐसे हैं जिनका हम अधिक प्रयोग करते हैं, जैसा कि इसमें देख पा रहे हैं सबसे ऊपर Opera Browser है, फिर google chrome है, उसके बाद में फिर माइक्रोसॉफ्ट का internet explorer है, उसके बाद में फिर यहाँ पर दिया गया है जो माइक्रोसॉफ्ट एज एक नया Browser लॉन्च किया गया विंडोज 11 में आपको देखने को मिल जाएगा। फिर है Mozilla firefox, Mozilla firefox भी एक Web Browser है। तो आप लोग देख सकते हैं ब्राउजर्स के नाम यहाँ दिए गए हैं। आइए चलते हैं इनके बारे में विस्तार पूर्वक से जानते हैं। सबसे पहले जैसे Browser जो होते हैं एक सॉफ्टवेयर होता है जो इंटरनेट पर उपलब्ध विभिन्न वेबसाइटों का उपयोग करने की अनुमति देता है। यह वेब पेजों को खोलता है और उन्हें संचालित करने में मदद करता है। Browser के माध्यम से इंटरनेट पर अनेक विभिन्न संसाधन जैसे वेबसाइट, वीडियो, ऑडियो, इमेज आदि देखे जा सकते हैं। सबसे पहला जो Browser हमारा है google chrome. क्रोम जैसा कि आज हर एक मोबाइल फोन में आपको ये Browser देखने को मिल जाएगा। बहुत ही उपयोगी Browser साबित हो रहा है। हर एक लैपटॉप कंप्यूटर में अधिकतर हमको google chrome देखने को मिल जाएगा। google chrome जो है गूगल का ही एक सॉफ्टवेयर है। ये गूगल के प्लेटफॉर्म पर बनाया गया इंटरनेट Browser है। इसका अपना एक अलग लुक है। यह तेज गति से काम करता है। इसमें, इसमें कई सारे प्लगइन प्रीलोडेड होते हैं। इसे सितंबर 2008 में लॉन्च किया गया था। बाद में इसका मोबाइल वर्जन भी लॉन्च किया गया, जैसा कि हम सारे मोबाइल फोन्स में देख पाते हैं। फिर अगला जो इसका Browser होता है Mozilla firefox. Mozilla firefox जो Web Browser है, जैसा कि जो Mozilla firefox होता है उसका सिंबल इस प्रकार से होता है। जहां पर इस प्रकार का लोगो बना हुआ है हम समझ सकते हैं कि एक Mozilla firefox Web Browser है। इसको मोजिला कॉरपोरेशन ने लॉन्च किया था। मोजिला जो firefox Browser हमारा इसको 2002 में लॉन्च किया गया और Mozilla firefox एक तेज गति का Browser है, सभी प्रकार के फॉन्ट को सपोर्ट करता है। कुछ वर्ष पहले इसका हिंदी वर्जन भी लॉन्च किया गया था। अगला जो आपका Web Browser है internet explorer, जो कि माइक्रोसॉफ्ट ने इसे लॉन्च किया था, लेकिन अब इसको हटा दिया है और एक नया Browser उसने लॉन्च कर दिया है। internet explorer जो हमारा होता है, एक्सप्लोरर एक Web Browser है। इसको अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में विंडोज 95 के साथ लॉन्च किया गया था। इसने उपभोक्ताओं का इंटरनेट का प्रथम बार अनुभव कराया। आज के दौर में भी ज्यादातर यूजर इंटरनेट से मतलब internet explorer से ही होता है।
अगला Web browser जो हमारा होता है सफारी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं Web browser सफारी। सफारी का लोगो इस प्रकार का होता है जो Browser का। सफारी को 2003 में एप्पल कंपनी ने सफारी को खास अपने ऑपरेटिंग सिस्टम मैक के लिए तैयार किया गया। यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि जो एप्पल एक कंपनी का ट्रेडमार्क है और ये कंपनी जो है टैबलेट, लैपटॉप और आईफोन वगैरह बनाती है। तो इसमें जो इसका स्वयं का सॉफ्टवेयर होता है, स्वयं का सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कि मैक होता है, और मैक के साथ में इसको इनबिल्ड किया गया, सफारी को 2003 में बनाया गया। इसमें जो है सिस्टम मैक के लिए तैयार किया गया था प्रथम या सिर्फ उन्हीं के कंप्यूटरों का सपोर्ट करता था, लेकिन बाद में इसका विंडोज वर्जन भी लॉन्च किया गया। नेक्स्ट जो Web browser हमारा है Opera है। Opera सॉफ्टवेयर एसए ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में एक बहुत तेज गति वाला Web browser लॉन्च किया, जिसकी गति को आज तक कोई मात नहीं दे पाया है। ये आज भी सर्वाधिक गति वाला Web browser है। माइक्रोसॉफ्ट एज, माइक्रोसॉफ्ट एज एक Web browser है जिसका यूज करके वेब ब्राउजिंग, वेब सर्फिंग भी की जा सकती है। जैसा कि सभी जानते हैं कि Web browser की ही एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो यूजर्स को इंटरनेट का यूज़ करने में हेल्प करता है, क्योंकि बिना इसका यूज़ किए ना किसी की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और ना ही किसी जानकारी के बारे में इंटरनेट पर हम सर्च कर सकते हैं। तो ये Browser है। फिर पहले इसका जो सॉफ्टवेयर माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट के लिए internet explorer डिफॉल्ट मिलता था, जो कि ज़्यादातर यूजर्स को अच्छा नहीं लगता था, इसलिए माइक्रोसॉफ्ट ने इसे अपडेट कर दिया, जिसे माइक्रोसॉफ्ट एज Browser का नाम दिया है। तो इस तरीके से ये Browser थे जो बहुत ही उपयोगी ब्राउजर्स हैं, जिनका प्रयोग हम प्राय अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में करते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप जान सकते हैं, उनके सारे सिंबल्स दिए गए हैं, ब्राउजर्स के बारे में बताया गया है। आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। आप Browser के बारे में आसानी से समझ पाए होंगे, जान पाए होंगे कि Browser होते क्या हैं, कैसे काम करते हैं, जिनके लोगो अलग-अलग होते हैं। तो ये था ब्राउजर्स के बारे में एक वीडियोस जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नई सूचना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।